नमस्कार दोस्तों मैं उसनी पांडे स्वागत है अब सबके एक ने वीडियो में नो एक बहुत बड़ी निउस सामने आई है कि चंद्रियान थिरी के एक क्यूपमिंट ने बहुत बड़ा काम किया है काम क्या है ओक्सीजन ढूल निकाला है अब देखो ओक्सीजन ढूल निकाला है इसके पीछे बहुत बड़ा रीजन ही है कि अगर ओक्सीजन वहाँ पे एभी लेवल है इसका मतलब है कि वहाँ पे जीवन भी हो सकता है इसके अलावा और भी बहुत सी चीज़े हैं जो वहाँ पे अब पोसिबल हो सकती है चंद्यान्थ्री के प्रज्ञान रोवर में एक यंत्र लगा है जिसको हम कहते हैं लिप्स होता है लेजर इंडियूजड ब्रेकडाउन स्पेक्ट्रोस्कोपी ये क्या करता है ये कैसी चीज है जो बहुत ही स्पीड में जो लेजर लाइट होती है वो पत्थरों पे या जमीन के किसी भी सता पे बेहत गर्म लेजर लाइट जो होती है वो डालता है और उससे क्या होता है कि वहाँ पे प्लाजमा के आकार में चीज़े हो जाती है छोटी छोटी चीज़े पिखल जाती है अगर आक्सीजन के बाद हाइट्रोजन भी मिलता है तो चांद पर पानी बनाना आसान हो जाएगा और जो लिप्स था या लाई बियस जिसको बोलते हैं या चांद की सता पर तिर्ब गती से लेजर की लाइटे जो है किर्णे जो है वो फेकता है उन किर्णों को फेंगने के बाद में उनका एनिलेसिस करता है ये लेजर लाइटे जो है बहुत ही जादा तीम गती के साथ में पत्थर या मिटी पर गिरती है इससे वहाँ पर बेहत गर्म पलाजमा पैदा होता है ठीक है वैसा ही पलाजमा उत्पन होता है जैसे सूर की प्रतिवी का एड्मोस्पेर बहुत अच्छा है तो वो दोनों साइड में उनको गिरा देता है और वो आरो रास बन जाते हैं प्रतिवी पर नहीं गिरते हैं दोनों साइड में अंत्रिक्ष में गिर जाते हैं तो वैसे ये जो लिप्स है इसकी लेजर लाइटे पढ़ती ह उसके मिट्टी पे तो बहुत ही ज़्यादा तेजी से पढ़ती है वहाँ पे पलाजमा बना देती है उस चीजों को और उसके बाद में उसको एनलेसिस करती है कि इसमें मिल के सकता है तो ओक्सीजन डोड निगाना है और अब इसके बाद में अगर वहाँ पे हाइट्रोजन मिल जाता है तो पानी बनाना असान हो जाएगा और अगर ऐसा कुछ है कि यह बात कि लिए रहे कि वहाँ पे कुछ ना कुछ तो जीव जन्त होंगे बीसलिए लिए वह सकते हैं या कोई भी होसकता है देको एलिएन वाली बात थोड़ा है अईसा लगता है कि यह तो कुछ तो जिन के इलावा यहां पर सब्सक्र, एल्मोनियम, टेल्सियम, लोहा, क्रेंटियम, टाइटेनियम और सिलकन यह सब चीजे मिल चुकी है। बात करने का परपस है कि एक पाकिस्तानी नोजवान, एक शेहरी का, हिंदुस्तान के बारे में क्या ख्याल है? अच्छा तो नहीं होगा। नहीं मानते हैं? जिर्फ कानों से सुना, वो इतबार कर दिया। आप किस पे मानेगे। यह रक्षा चान पे पहुंच गया। मान जाएंगे। यह रक्षा कैसे चान पे पहुंच सकता है। प्र आप मुझे बताई क्या प्रूफ देता हूँ। मुझे यह चाहिए कि मैंने अपनी आंखों से देखा हो कि वो पूरा सफ़र यू तैय कर रहा और उपर चांद पर गया वो आपकी रोशनी आपकी आखों के पास इतनी पावर है कि आप इधर से आपको अपना जवाब है यह हवा को देख सकते हैं हवा को नहीं देख सकते हैं इसलिए कि इनके पास इतनी टेकनोलिजी नहीं है इसलाम के मुताबिक जलता हूं कुरान में इसलाम कहता है अप आप इसलाम करें मौमिन जब तक अपनी आंख से कोई चीज देख ले ना ले उस पर यकीन ना करें टेकनोलिजी में आई वीएफ सुना है ना येफ आप इसा नॉर्मल हो या ना हो और वो ग्रोथ हो या ना हो